एक था पक्षी, वो नीले आसमान में खूब ऊंचाई पर उड़ता जा रहा था। उसके साथ उसके पिता और मित्र भी थे। सभी बहुत ऊंचाई पर उड़ने वाले पक्षी थे। उनकी निगाहें भी बड़ी तेज थीं। उन्हें दूर दूर तक की भनक और दूर दूर तक की महक मिल जाती थी। एक दिन वो नौजवान पक्षी ज़मीन पर चलती हुई एक बैलगाड़ी देख लेता है। उसमें बड़े बड़े बोरे भरे हुए हैं। गाड़ी वाला चिल्ला चिल्ला कर कहता है, दो दीमकें लो, एक पंख दो। उस नौजवान पक्षी को दीमकों का बड़ा शौक था। वैसे तो ऊँचे उड़ने वाले पक्षियों को हवा में ही बहुत से कीड़े तैरते हुए मिल जाते हैं, जिन्हें खाकर वे अपनी भूख थोड़ी बहुत शांत कर लेते हैं। लेकिन दीमकें सिर्फ़ ज़मीन पर ही मिलती थी कभी कभी पेड़ों पर। ज़मीन के तने पर चढ़कर ऊँची डाल तक वे अपना मटियाला लंबा घर बना लेती। लेकिन ऐसे कुछ ही पेड़ होते और वे सब एक जगह न मिलते। वह पक्षी अपनी ऊंचाइयाँ छोड़कर मंडराता हुआ नीचे उतरता है और पेड़ की एक शाख पर बैठ जाता है। गाड़ीवान से बात करता है, दोनों का सौदा तय हो जाता है। अपनी चोंच से एक पर खींचकर तोड़ने में उसे तकलीफ़ तो होती है, लेकिन उसे वो बर्दाश्त कर लेता है। मुँह में बड़े स्वाद के साथ दो दीमकें दबाकर वो नौजवान पक्षी फुर्र से उड़ जाता है। अब उस पक्षी को गाड़ी वाले से दो दीमकें खरीदने और एक पर देने की बात बड़ी आसान मालूम हुई। वो रोज तीसरे पहर नीचे उतरता और गाड़ी वाले को एक पर देकर दो दीमक खरीद लेता। कुछ दिनों तक ऐसा ही चलता रहा। एक दिन उसके पिता ने देखा, उन्होंने समझाने की कोशिश की, बेटा, दीमके हमारा स्वाभाविक आहार नहीं है और उनके लिए अपने पंख तो हरगिज नहीं दिए जा सकते। लेकिन उस नौजवान ने बड़े ही गरूर से अपना मुँह दूसरी ओर कर लिया। उसे ज़मीन पर उतरकर दीमके खाने की चट लग गई थी। अब उसे ना तो दूसरे कीड़े अच्छे लगते, ना फल, ना ही अनाज के दाने। दीमकों का शौक उस पर हावी हो चुका था। लेकिन ऐसा कितने दिन तक चलता? उसके पंखों की संख्या लगातार घटती चली गई। अब वो ऊंचाइयों पर अपना संतुलन साध नहीं सकता था। न बहुत समय तक पंख उसे सहारा दे सकते थे। आकाश यात्रा के दौरान उसे जल्दी जल्दी पहाड़ी चट्टानों, पेड़ों की चोटियों, गुंबदों और बुर्जों पर हाफते हुए बैठ जाना पड़ता। उसके परिवार वाले और मित्र ऊंचाइयों पर उड़ते हुए आगे बढ़ जाते। वो बहुत पीछे रह जाता। फिर भी दीमक खाने का उसका शौक कम नहीं हुआ। दीमकों के लिए गाड़ी वाले को वो अपने पंख तोड़ तोड़ कर देता रहा।
फिर उसने सोचा कि आसमान में उड़ना ही फिजूल है, ये मूर्खों का काम है। असल में उसकी हालत ये हो गई थी कि अब वो आसमान में उड़ ही नहीं सकता था। वो सिर्फ़ एक पेड़ से उड़कर दूसरे पेड़ तक पहुँच पाता। धीरे धीरे उसकी ये शक्ति भी कम होने लगी। दूसरी डाल पर चलकर फुदक कर पहुँचता, लेकिन दीमक खाने का शौक नहीं छूटा। बीच बीच में गाड़ी वाला गच्चा दे जाता, वो कहीं नज़र ना आता। पक्षी उसके इंतज़ार में घुलता रहता, लेकिन दीमकों का शौक जो उसे था, उसने सोचा, मैं खुद दीमकें ढूंढूँगा। इसलिए वो पेड़ से नीचे उतरकर ज़मीन पर आ गया और घास के लहराते हुए गुच्छे में सिमट कर बैठ गया। फिर एक दिन उस पक्षी के जी में न मालूम क्या आया, वो खूब मेहनत से ज़मीन में से दीमकें चुन चुन कर खाने के बजाय उन्हें इकट्ठा करने लगा। अब उसके पास दीमकों के ढेर के ढेर हो गए। फिर एक दिन एकाएक वो गाड़ी वाला दिखाई दिया। पक्षी को बड़ी खुशी हुई। उसने पुकार कर कहा, गाड़ी वाले, ओ गाड़ी वाले, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था? पहचानी आवाज़ सुनकर गाड़ी वाला रुक गया। तब पक्षी ने कहा, देखो, मैंने कितनी सारी दीमकें जमा कर ली हैं। गाड़ी वाले को पक्षी की बात समझ में नहीं आई। उसने सिर्फ़ इतना कहा तो मैं क्या करूँ? पक्षी ने जवाब दिया, ये सारी दीमकें ले लो और मेरे पंख मुझे वापस कर दो। गाड़ी वाला ठठा कर हंस पड़ा। उसने कहा, बेवकूफ़, मैं दीमक के बदले पंख लेता हूँ, पंख के बदले दीमक नहीं। गाड़ी वाले ने पंख शब्द पर बहुत ज़ोर दिया था। फिर गाड़ी वाला चला गया। पक्षी छटपटा कर रह गया। एक दिन काली बिल्ली आई और अपने मुँह में उसे दबाकर चली गई। तब उस पक्षी का खून टपक टपक कर ज़मीन पर बूंदों की लकीर बना रहा था।